मुश्किलों से मोहब्बत है हमें, ऐ वक्त तू क्या टकराएगा, उठेंगे जब हाथ हमारे, हर ख्वाब हकीकत बन जाएगा। चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं। चलिए बच्चों, तो आज हम आप लोगों के लिए लाए हैं science का चैप्टर। इससे पहले आप, आप लोग हमारे चैनल पर देख चुके हैं मैथ का क्लास, जिसमें हाइट एंड डिस्टेंस सब हो चुका है। लेकिन आज हम लेके आए हैं science क्लास। Science में हम लोग हम फिजिक्स पर आएंगे और फिजिक्स में पहला चैप्टर है आप लोगों का Prakash ka pravartan। Prakash ka pravartan, Prakash ka pravartan हम लेके आए हैं। तो Prakash ka pravartan में हम जानेंगे पहला टॉपिक, हम सबसे पहला टॉपिक पकड़ेंगे कि प्रकाश क्या है। प्रकाश क्या है? तो प्रकाश आप लोग बच्चों देखते होइएगा कि प्रकाश सूर्य से निकलता है, दीप से निकलता है, दिया से निकलता है या बल्ब से निकलता है, प्रत्येक जगह से प्रकाश निकलती है। तो प्रकाश आखिर है क्या, प्रकाश क्या है? तो प्रकाश एक तरह से देखिए तो ऊर्जा का रूप है। प्रकाश से किसी पौधे में, वस्तु में या किसी भी मनुष्य में ही मतलब कि एक प्रकार की ऊर्जा जगती है। तो प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है और जिसे हम देखते हैं या देखते हैं या देखने की अनुभूति जा-, जागृत होती है। तो हम बोलेंगे कि प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है जिससे जो किसी वस्तु को देखने या देखने की अनुभूति प्राप्त होती है, जिससे हमें देख, जिससे हम किसी वस्तु को देखते हैं। मान लीजिए हमारे यहाँ से प्रकाश निकली, हम किसी वस्तु को देखते हैं या देखने की अनुभूति जागृत होती है। तो प्रकाश हम लोग समझ गए कि प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है जिससे हम किसी वस्तु को देखते हैं या देखने की अनुभूति जागृत होती है। चलिए, तो प्रकाश हो गया। तो हम आगे देखेंगे कि प्रकाश स्रोत क्या है। प्रकाश स्रोत क्या है? प्रकाश हम जान गए, प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है जिससे हमें किसी वस्तु को देखते हैं या देखने की अनुभूति जागृत होती है। प्रकाश स्रोत क्या है? प्रकाश स्रोत देखें तो स्रोत मतलब किसी, किसी चीज़ का प्राप्ति होना, किसी वस्तु से, किसी आदमी से, किसी इंसान से कोई भी चीज़ प्राप्ति होना स्रोत कहलाता है। हमारे मान लीजिए अगर किसी से हम पैसा ले रहे हैं तो वो हमारे लिए पैसा का स्रोत है। किसी वस्तु, किसी वस्तु से अगर मान लीजिए प्रकाश निकल रही है, किसी अगर मान लीजिए कोई किसी भी पदार्थ से, किसी भी पदार्थ से हम चाहे लाइट ले ले तो, चाहे दीप ले ले तो, या फिर सूर्य ही हो गया या फिर चंद्रमा ही हो गया, जिससे प्रकाश निकले उत्सर्जित हो उसे क्या कहेंगे? प्रकाश स्रोत हो। जिससे प्रकाश की प्राप्ति हो, जिससे प्रकाश निकले उसे क्या कहेंगे? प्रकाश स्रोत कहेंगे। प्रकाश स्रोत हम देखेंगे, प्रकाश स्रोत दो प्रकार से हो सकता है। दो प्रकाश का दो प्रकार का प्रकाश स्रोत हो सकता है। एक हो जाएगा कृत्रिम हो सकता है, कृत्रिम हो जाएगा, और दूसरा हो जाएगा प्राकृतिक। प्राकृतिक क्या है और कृत्रिम क्या है? प्राकृतिक क्या है और कृत्रिम क्या है? कृत्रिम बोले तो कृत्रिम बोले तो जो मानव द्वारा निर्मित किया गया हो। मानव द्वारा निर्मित मतलब कि जैसे दीप देख सकते हैं, दीप, दीप से जलता है तो इसे हम कह सकते हैं मतलब कि यह मानव द्वारा निर्मित है, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, कृत्रिम कहेंगे। और सूर्य देख लीजिए, सूर्य, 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 सूर्य जो होता है प्राकृतिक होता है, मतलब कि प्राकृतिक बोले तो मतलब कि भगवान के द्वारा, ईश्वर के द्वारा दिया गया हो। तो चलिए हम अब तक जाने कि प्रकाश स्रोत दो प्रकार का है, कृत्रिम प्रकाश स्रोत और प्राकृतिक प्रकाश स्रोत। कृत्रिम प्रकाश जो स्रोत जो मानव द्वारा निर्मित हो, जैसे जनरेटर भी हो गया या फिर बल्ब हो गया, ये सब मानव निर्मित है, दीप हो गया। और प्राकृतिक देखो, जो प्राकृतिक द्वारा निर्मित हो, जैसे सूर्य हो गया, चंद्रमा हो गया, ये सब प्राकृतिक है। तो ये प्राकृतिक प्रकाश स्रोत और कृत्रिम प्रकाश स्रोत। आगे हम पढ़ेंगे कि पदार्थ को जो है दो भागों में बांटा गया है। प्रकाश के आधार पे वस्तुओं को दो भागों में बांटा गया है। प्रकाश के आधार पे वस्तुओं को दो भागों में बांटा गया है। पहला हो गया दीप्त वस्तु, दीप्त वस्तु, दीप्त वस्तु। दूसरा हो गया अप-, अप्रदीप्त वस्तु। इसी को दूसरे नाम से हम जानते हैं प्रदीप्त वस्तु, प्रदीप्त वस्तु, दीप्त या प्रदीप्त वस्तु। और दूसरा हो गया अप्रदीप्त वस्तु, अप्रदीप्त वस्तु। तो दीप्त वस्तु किसे कहेंगे, अप्रदीप्त वस्तु किसे कहेंगे? तो दीप्त वस्तु वैसा वस्तु जिससे प्रकाश का उत्सर्जन होता है उसे दीप्त वस्तु कहेंगे। और अप्रदीप्त वस्तु वैसा वस्तु, वैसा पदार्थ जिससे प्रकाश का उत्सर्जन नहीं होता है उसे अप्रदीप्त वस्तु कहते हैं। अब दीप्त वस्तु कहते हैं कि इसको एग्जाम्पल देख ले लेते हैं। दीप्त वस्तु जैसे हम देख लेंगे सूर्य हो गया, सबसे बड़ा देखिए प्रकाश का सबसे बड़ा उदाहरण सूर्य है, सूर्य है, सूर्य से बड़ा कोई उदाहरण नहीं है। तो सबसे पहला तो हम सूर्य ले लेंगे। उसके बाद देख लीजिए लाइट ही हो गया, बल्ब, बल्ब मान लीजिए बल्ब से होता है प्रकाश का उत्सर्जन। दूसरा हो गया दीप से होता है। बहुत सारा वस्तु है जिससे प्रकाश का उत्सर्जन होता है, लेकिन अदीप अप्रदीप्त वस्तु है। जैसे देख लीजिए मार्कर से ही, मार्कर से ही प्रकाश का परावर्तन नहीं, प्रकाश का उत्सर्जन नहीं होता है। बोर्ड से ही प्रकाश का उत्सर्जन नहीं होता है। बहुत सारे ऐसी वस्तुएं हैं जो आप देख रहे होंगे, आपके सामने होगा, जिससे प्रकाश का मतलब कि उत्सर्जन नहीं होता है, निकलता नहीं है, उसे क्या कहेंगे, अप्रदीप्त वस्तु है। अप्रदीप्त वस्तु समझ। चलिए बच्चों, तो अभी अभी तक हम लोग देखें कि प्रदीप्त वस्तु है और अप्रदीप्त वस्तु है, प्रदीप्त वस्तु है, अप्रदीप्त वस्तु है, देख लिए। अब आगे हम पढ़ेंगे प्रकाश का प्रकीर्णन क्या है, प्रकाश का प्रकीर्णन क्या है, what is, what is scattering of light. तो प्रकीर्णन, प्रकीर्णन बोले तो जब कोई प्रकाश की किरण, प्रकाश की किरण जब सूर्य से निकलकर सरल रेखा में गमन करती है और गमन करने के दौरान किसी कण पे पड़ती है तो ये कण प्रकाश को उत्सर्जित कर लेती है, मतलब कि अपने अंदर अवशोषित कर लेती है। और अवशोषित करने के बाद ये जो है कण है अब इस प्रकाश को अपने चारों ओर फैला देती है, तो इसे हम कहते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं, स्कैटरिंग कहते हैं। प्रकाश का प्रकीर्णन क्या हुआ, मतलब कि जब सूर्य से कोई प्रकाश की किरण निकलकर किसी कण से टकराती, किसी सूक्ष्म कण से टकराती है, तो वह सूक्ष्म कण इस प्रकाश, इस सूर्य के प्रकाश को अपने अंदर अवशोषित कर लेती है और अवशोषित करने के बाद यह अपने चारों ओर फैला देती है। तो इस प्रक्रिया को, इस पूरी प्रक्रिया को क्या कहेंगे? प्रकीर्णन कहेंगे, स्कैटरिंग कहेंगे। तो चलिए, तो अभी तक हम जाने बच्चों कि प्रकीर्णन क्या है। जब प्रकीर्णन बोले तो जब कोई प्रकाश की किरण अपने रास्ते पर गमन करती है और गमन करने के दौरान कोई किसी कण से टकराती है तो कौन, ये कण जो है इस प्रकाश की किरण को अपने अंदर क्या करती है, अपने अंदर अवशोषित कर लेती है। अवशोषित करके इस प्रकाश की किरण को चारों तरफ, चारों दिशा में फैला देती है, तो इसे कहते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। और आगे हम देखने वाले हैं कि किरण क्या है। किरण क्या है? किरण, किरण जब कोई प्रकाश की किरण एक सरल रेखा में गमन करती है तो इसे क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। प्रकाश की, प्रकाश, सूर्य की प्रकाश जब एक सरल रेखा में गमन करती है तो इसे, इस, इस रेखा को हम क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। प्रकाश की किरण कहते हैं, प्रकाश की किरण। तो चलिए बच्चों, अभी तक प्रकीर्णन जान चुके हैं। किरण, किरण सरल किरण जो है, किरण किसे कहते हैं? हम जाने कि किरण क्या है। किरण है प्रकाश। जब कोई प्रकाश सरल रेखा में, सरल कोण रेखा में गमन करती है तो इसे क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। किरण जब कोई जब कोई प्रकाश सरल रेखा में या सरल कोण रेखा में गमन करती है तो इसे क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। किरण समझ गया है। और किरण के आगे देखिए किरण पुंज है। किरण पुंज किसे कहते हैं? तो एक रेखा जब चले तो इसे किरण कहते हैं। एक रेखा चले तो इसे क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। और इसी तरह अगर ढेर सारी, ढेर सारी एक साथ चले, ढेर सारी एक साथ चले तो इसे क्या कहेंगे? जब ढेर सारी एक साथ रेखा चले, एक साथ प्रकाश चले तो इसे हम किरण पुंज कहते हैं। किरण पुंज किसे कहते हैं? किरणों के समूह को, किरणों के समूह को क्या कहते हैं? किरण पुंज कहते हैं। किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। किरण पुंज कितने प्रकार के होते हैं? तो किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं। किरण पुंज कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं। पहला अपसारी किरण पुंज, पहला अपसारी किरण पुंज, पुंज, दूसरा हो गया अभिसारी किरण पुंज, तीसरा हो गया अपसार अपसारी किरण पुंज, अभिसारी किरण पुंज, और तीसरा हो गया, चलिए तीसरा हो गया समानांतर किरण पुंज, तीसरा हो गया समानांतर किरण पुंज, समानांतर किरण पुंज। तो अपसारी किरण पुंज किसे कहेंगे, अभिसारी किरण पुंज किसे कहेंगे, समानांतर किरण पुंज किसे कहेंगे, इसी वर्ड में छुपा हुआ है, तीनों के तीनों इसी वर्ड में छुपा हुआ है कि तीनों है क्या। अपसारी, अपसारी बोले तो अपसारी का मतलब होता है प्रकाश का फैलना, प्रकाश का फैलना, एक जगह से प्रकाश के फैलने को क्या कहते हैं, अपसारी कहते हैं, अपसारी। अभिसारी बोले तो ढेर जगहों से, अनेक जगहों से एक जगह आकर इकट्ठे होने को, इकट्ठा होने को क्या कहते हैं, अभिसारी कहते हैं, अभिसारी, अभिसारी किस, अभिसारी कहते हैं। और समानांतर तो बच्चों आप जानते ही होंगे, समानांतर मतलब कि एक साथ चलने वाली रेखा को सीधी रेखा में सभी जगह समान दूरी बनाए रखने वाली रेखा को क्या कहते हैं, समानांतर कहते हैं। तो समझ गए किसे क्या कहते हैं कि अपसारी क्या किसे कहते हैं, अपसारी किसे कहते हैं और समानांतर किसे कहते हैं। तो किरणों के किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। किरण पुंज देखो, देखे तीन प्रकार के, अपसारी किरण पुंज, अभिसारी किरण पुंज, समानांतर किरण पुंज। अपसारी बोले तो डाइवर्जिंग बीम, अभिसारी बोले तो कन्वर्जिंग बीम और समानांतर बोले तो पैरेलल बीम। तो अभिसारी, इसी तीनों वर्ड में तीनों का मतलब छिपा हुआ है, आपको बताए हैं पहले। अपसारी, अपसारी बोले तो एक बिंदु से चारों दिशाओं में फैले, उसे क्या कहेंगे, अप अपसारी बोलेंगे, अपसारी। और दूसरा हो गया अभिसारी, मतलब एक अन्य दिशाओं से चलकर एक बिंदु पर मिले, एक बिंदु पर मिले प्रकाश, तो इसे कहेंगे अभिसारी, अभिसारी। और समानांतर तो पहले से ही जानते हैं कि समानांतर क्या है, कि इसे क्या कहते हैं, समानांतर बोलते हैं। तो समानांतर तीनों समझ गए, अभिसारी किसे कहते हैं, अपसारी किसे कहते हैं, समानांतर किसे कहते हैं। तो चलिए बताएंगे कि अपसारी किरण पुंज किसे कहते हैं। अब चलिए तो अभी समझे कि अपसारी, अपसारी प्रकाश के किरणों का वैसा समूह जिससे वो प्रकाश जो है एक जगह से, एक बिंदु से निकलकर चारों दिशाओं में फैल जाए, इसे क्या कहेंगे, अपसारी कहेंगे। और अभिसारी बोले तो प्रकाश के किरणों का वैसा समूह जिसमें प्रकाश की किरण विभिन्न माध्यमों से चलकर एक बिंदु पर केंद्रित हो, जमा हो, उसे क्या कहेंगे, अभिसारी कहेंगे। और समानांतर बोले तो वैसा किरणों का वैसा समूह जो प्रत्येक जगह एक दूसरे के समानांतर हो या समान दूरी पर हो, इसे क्या कहेंगे? समानांतर प्रकाश पुंज कहेंगे। और इसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं कि पदार्थ पदार्थ जो है प्रकाश के व्यू से मतलब कि तीन भागों वर्गों में वर्गों में बांटा गया है। तो पहले जानेंगे कि पदार्थ क्या है। पदार्थ क्या है? तो पदार्थ बोले तो हम हाथ में रखे हुए हैं, ये भी पदार्थ है, ये भी पदार्थ है, ये भी पदार्थ है, सभी वस्तुएं पदार्थ है। तो पदार्थ का डिफिनीशन क्या हो सकता है? पदार्थ का डिफिनीशन बोले तो मानव आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाले को, वस्तुएं को क्या कहते हैं? पदार्थ कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारे लिखने के काम को पूर्ति कर रहा है, ये हमें मिटाने की पूर्ति कर रहा है और ये लिखवाने की पूर्ति कर रहा है। कोई प्रत्येक वस्तु जितनी भी है वो अगर मानव मानव का जो है आवश्यकता का एक भी थोड़ा भी अंश पूर्ति करता हो तो उसे क्या कह देंगे? पदार्थ कह देंगे। तो पदार्थ के बोले तो प्रकाश के व्यू से तीन तीन वर्गों में बांटा गया है, पहले ही बता चुके थे। तो पहला हो गया पारदर्शी पदार्थ, पारदर्शी पदार्थ, पारदर्शी पदार्थ। दूसरा हो गया अपारदर्शी पदार्थ, तीसरा तीसरा हो गया पारभासी पदार्थ, पारभासी पदार्थ। तो पहला देखेंगे पारदर्शी पदार्थ क्या है। पारदर्शी पदार्थ बोले तो वैसा पदार्थ जिससे होकर प्रकाश की किरण जो है पूरी तरह एकदम क्लियर पार कर जाए, उसे क्या कहेंगे? पारदर्शी पदार्थ कहेंगे। जैसे जल ले लीजिए, एकदम क्लियर जल, साफ जल, गंदा जल नहीं, साफ जल बोले। पन, पन्नी ले ले, पन्नी एकदम क्लियर वाइट पन्नी, तो उसे भी क्या कहेंगे? पारदर्शी पदार्थ। कांच, एकदम साफ कांच ले ले, कांच मतलब बोले तो शीशा, कांच को क्या बोलेंगे? शीशा, शीशा को कांच बोलते हैं। तो शीशा को क्या कहेंगे? पारदर्शी पदार्थ, एकदम क्लियर, जो बिना रंगा हुआ शीशा, बिना पेंट किया हो, किसी तरफ से पेंट नहीं किया हो, वैसा शीशा को क्या कहेंगे? पारदर्शी पदार्थ। अपारदर्शी पदार्थ क्या है? अपारदर्शी पदार्थ बोले तो वैसा पदार्थ जिससे होकर प्रकाश की किरण थोड़ा भी पार न करे। जैसे ब्लैक व्हाइट बोर्ड ही देख लीजिए, इससे प्रकाश जो है उस पार नहीं पार हो रहा है, तो इसे क्या, इस बोर्ड को क्या कह देंगे? अपारदर्शी पदार्थ। जैसे बहुत सारे ऐसी वस्तुएं हैं जिसे प्रकाश जो है पूरी तरह पार नहीं होती है, एकदम पार नहीं होती, उसे क्या कहेंगे? अपारदर्शी पदार्थ कहेंगे। पारभासी पदार्थ किसे कहेंगे? तो वैसा पदार्थ जिससे होकर प्रकाश की किरण थोड़ा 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 जाता हो, थोड़ा थोड़ा नहीं जाता हो, थोड़ा थोड़ा जाता हो, थोड़ा थोड़ा रुक रुक कर नहीं जाता हो, उसी को क्या कहेंगे? पारभासी पदार्थ। मतलब कि पूरी तरह पार नहीं हो, थोड़ा पार हो, पूरी तरह पार नहीं हो, उसे क्या कहेंगे? पारभासी पदार्थ कहेंगे। जैसे धुंधला मतलब कि समझिए ना, तेल में भीगा हुआ कागज़ भी देख सकते हैं, जिससे थोड़ा पार होता है थोड़ा नहीं पार होता है। बहुत सारी वस्तुएं हैं। घीसा हुआ शीशा, शीशा को ही ले ले, एक तरफ से घीस दे, पेंट नहीं करे, घीस दे, रोड पर ही कहीं भी किसी भी चीज़ से घीस दे तो घीसा हुआ शीशा पारभासी पदार्थ हो सकता है। ये जाल ही हो सकता है पारभासी पदार्थ, साड़ी भी हो सकता है पारभासी पदार्थ। तो हम समझ गए कि पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं और तीनों का परिभाषा भी समझ गए कि पारदर्शी किसे कहते हैं, पारभा अपारदर्शी किसे कहते हैं, पारभासी किसे कहते हैं। चलिए तो हम देख चुके हैं पदार्थ किसे कहते हैं, मानव आवश्यकता की पूर्ति करने वाले को पदार्थ कहते हैं। और पदार्थ तीन प्रकार के हैं, पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी पदार्थ, तीनों का परिभाषा देख चुके हैं। अब देखेंगे कि किरण आरेख किसे कहते हैं। किरण आरेख, किरण आरेख बोले तो किरण आरेख मतलब कि प्रकाश की किरण को, प्रकाश की किरण के, प्रकाश की किरण के पथ दर्शाने वाले, पथ दर्शाने वाले बोले तो पथ जिस दिशा में वह जा रही है, पथ दर्शाने वाले आरेख को, मान लीजिए ये आरेख है और यहाँ से कोई किरण निकल रही है और इस दिशा में जा रही है, तो इस, इसी को पथ, ये यहाँ से पथ जा रहा है तो पथ दर्शा रहा है जो, उसे क्या कहेंगे, उस, इस चित्र को या फिर इस आरेख को क्या कहेंगे, किरण आरेख बोलेंगे। मतलब प्रकाश की किरण का पथ दर्शाने वाले चित्र को या फिर दर्शाने वाले आरेख को क्या कहते हैं, किरण आरेख कहते हैं। तो चलिए बच्चों, अब इसके बाद हम देखेंगे प्रकाश के गुण। प्रकाश पढ़ लिए और प्रकाश के गुण देखेंगे, प्रकाश के कौन-कौन से गुण होते हैं, तो प्रकाश का गुण देखेंगे। तो पहला प्रकाश का गुण होता है कि प्रकाश का क्या होता है, हम पहला चैप्टर क्या पढ़ रहे हैं, Prakash ka pravartan. तो पहला हो जाएगा कि प्रकाश का क्या होता है, परावर्तन होता है, प्रकाश का परावर्तन होता है, परावर्तन होता है। दूसरा गुण देखें तो प्र-, पहला प्रकाश का परावर्तन होता है, दूसरा प्रकाश का क्या होता है, प्रकाश का परावर्तन होता है तो अपवर्तन भी होता है, अपवर्तन होता है, होता है। तीसरा देखें तो क्या है, प्रकाश का विवर्तन भी होता है, विवर्तन होता है। ये सब सा-, ये सारे जो है प्रकाश के गुण हैं। चौथा देखें तो क्या है, प्रकाश का व्यक्तिकरण भी होता है, प्रकाश का व्यक्तिकरण होता है। प्रकाश का क्या होता है, पांचवा देखें तो प्रकाश का ध्रुवण होता है, ध्रुवण होता है। प्रकाश का क्या नंबर है, पांच नंबर, प्रकाश का ध्रुवण होता है, प्रकाश का ध्रुवण होता है। प्रकाश जो है, और एक अगला है प्रकाश जो है, प्रकाश जो है सीधी रेखा में, सरल रेखा या सीधी रेखा में क्या होती है, गमन करती है, सीधी रेखा में गमन करती है। प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है, गमन करती है। प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है, प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। कट कर दो, हाँ, आगे रहने दो। चलिए, तो प्रकाश का छठा नंबर क्या है, प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। और सातवां नंबर गुण है कि प्रकाश का, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है, वर्ण विक्षेपण होता है, जिसके माध्यम से हम लोग देखते हैं, होता है, जिसके माध्यम से हम लोग देखते हैं बारिश में इंद्रधनुष को, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है। और दो टॉपिक जो है स्टार में देख लेंगे या नोट लेंगे या फिर इसी में गुण में ही लिख सकते हैं। तो चलिए बच्चों, प्रकाश के गुण को हम लोग देख लिए और कुछ महत्वपूर्ण जो है टॉपिक है जिसको आप लोग स्टार में लिख सकते हैं। तो पहला लिख लीजिएगा, पहला स्टार में दे दीजिएगा कि प्रकाश जो है, प्रकाश को गमन करने के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। मतलब कि प्रकाश जो है ठोस में भी गमन कर सकती है, यहाँ पे अगर बोर्ड, मतलब कि अगर मान लीजिए यहाँ पे बर्फ़ रखेंगे उसमें भी गमन कर सकती है, पानी रखेंगे द्रव में, द्रव में भी गमन कर सकती है, और हवा, हवा रखेंगे उसमें भी यह गमन कर सकती है। तो प्रकाश के गमन के लिए किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं हो-, होती है, या किसी भी माध्यम में गमन कर सकती है। तो पहला टॉपिक हो गया प्रकाश के गमन के लिए, प्रकाश के गमन के लिए किसी भी माध्यम की, माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, ता नहीं होती है। चलिए दूसरा स्टार में देखिए तो प्रकाश जो है एक अनुदैर्ध्य तरंग है, जो सॉरी अनुप्रस्थ तरंग है। प्रकाश जो है, प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है, अनुप्रस्थ तरंग है, है जो किसी भी धातु से, जो किसी भी धातु से, किसी धातु से, धातु के सतह से क्या करती है, इलेक्ट्रॉन का, किसी भी धातु की इलेक्ट्रॉन का, धातु की किसी भी धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन करती है। क्या करती है? उत्सर्जन, उत्सर्जन करती है, करती है, उत्सर्जन करती है, करती है। तो, तो चलिए अभी तक हम लोगों ने दस टॉपिक देख लिए और आज के लिए इतना ही। अगले टॉपिक को अगले वीडियो में देखेंगे। और अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन को दबाना नहीं, नहीं भूलें, क्योंकि अगर अगला वीडियो हमारा आएगा तो आप पर पहला, पहला, पहला जो है आप पर घंटी बजेगी, तो अगला वीडियो आप देख सकते हैं। और अगर कोई आपका सगा संबंधी अगर कोई टेंथ में है, नाइन्थ में है, तो इस वीडियो को शेयर करके उसको भी सहायता पहुंचा सकते हैं। तो धन्यवाद इसके लिए, इसका आगे।